इस समय हम खड़े हैं 2023 में और जल्द ही आने वाला है 2024। 2024 की प्लानिंग बहुत सारे लोगों ने शुरू कर दी है अभी से। अब 2024 में कौन सी तारीखें शुभ हैं, कौन सी तारीखें अशुभ हैं, जनवरी में किस तारीख में हम शुभ काम कर सकते हैं, फरवरी में किसमें कर सकते हैं, कौन सी अशुभ तारीख है जिसमें हमें नुकसान हो सकता है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। पूरा एक चार्ट होना चाहिए आपके पास, पूरा कैलेंडर। तो यही हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि जनवरी से लेकर दिसंबर तक, 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक आपके जीवन में कौन सी तारीखें शुभ आएंगी 2024 में, कौन सी तारीखें अशुभ आएंगी। यही इस वीडियो का विषय है और ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आप सभी को नव वर्ष 2024 की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलिए शुभारंभ करते हैं आपकी राशि से। बात अच्छी लगे, सब कुछ अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाइए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपकी राशि की। कुंभ राशि मानवता से भरी हुई राशि है। राशि का जो, जो राशि है वो है कुंभ यानी aquarius. राशि का चिन्ह है जल से भरा घड़ा लिए हुए एक स्त्री। राशि का स्वामी है शनि। राशि का तत्व है वायु तत्व। राशि का स्वरूप है स्थिर। राशि का जो लिंग है वो है पुरुष, तमोगुणी। राशि जाति है शूद्र। राशि की प्रवृत्ति और स्वभाव है क्रूर स्वभाव, त्रिधातु प्रकृति। राशि का अंग है पैर। अनुकूल रत्न है नीलम रत्न। अनुकूल उपरत्न है एमेथिस्ट वगैरह, कटेला वगैरह, जमुनिया। अनुकूल धातु है लोहा और त्रिलोह, इन तीन धातुओं से बनी हुई कोई चीज। अनुकूल रंग है नीला, आसमानी रंग और काला रंग। शुभ दिवस है शनिवार और शुक्रवार। अनुकूल देवता है शनिदेव और व्रत आप रख सकते हैं शनिदेव का, यानी शनिवार वाले दिन। और अनुकूल अंक रहेगा 8। मित्र राशियां हैं मीन, वृषभ, मकर और शत्रु राशियां हैं कर्क, मेष, सिंह। आपका जो व्यक्तित्व है वो है अवधूत, योगी, साधक, तपस्वी, सत्य की खोज करने वाला और यशस्वी होते हैं आप। और आपका जो सकारात्मक स्वभाव, स्वभाव जो है तथ्य है, संवेदनशील है, समाज प्रिय है, कुटुंब प्रेमी है और नकारात्मक प्रभाव निरंतर विचार बदलने की प्रवृत्ति, हमेशा विचार बदलते रहते हैं, एक जगह पर टिक कर नहीं रहते।
अब आपके लिए मैं लेकर आया हूं साल 2024 की शुभ अशुभ तारीखें। अभी आपने अपने बारे में, अपनी राशि के बारे में बहुत कुछ जान लिया। अब 2024 की शुभ अशुभ तारीखें भी जान लीजिए। जनवरी 10, 11, 14, 15, 18, 19 शुभ, 2, 3, 4, 12, 13, 21, 22, 30, 31 अशुभ। फरवरी 6, 7, 11, 12, 14, 15 शुभ, 9, 1, 17, 18, 26, 28, 26, 27, 28 अशुभ। मार्च 4, 5, 9, 10, 12, 13, 14 शुभ। मार्च 7, 8, 15, 16, 24, 25, 26 अशुभ। अप्रैल 1, 2, 5, 6, 9, 10, 28, 29 और ये तो हो गई शुभ। और अप्रैल की अशुभ तारीखें हैं 3, 4, 11, 12, 13, 21, 22, 23। मई की शुभ तारीखें हैं 3, 4, 6, 7, 25, 26 और 30 तारीख। अब बात करते हैं मई की। 3, 4, 6, 7, 25, 26, 30, 31 शुभ, 1, 9, 10, 18, 19, 20, 28 अशुभ। जून की बात करें 3, 4, 21, 22, 23, 26, 27, 30 शुभ, 5, 6, 14, 15, 16, 24, 25 अशुभ। जुलाई की 1, 19, 20, 24, 25, 27, 28 शुभ, 3, 4, 11, 12, 13, 21, 22, 30, 31 अशुभ। अगस्त की बात करें 16, 15, 19, 20, 21, 22, 23, 25 अशुभ तारीखें हैं अगस्त की 8, 9, 10, 18, 26, 27। दिसंबर सितंबर की शुभ तारीखें हैं 11, 12, 13, 16, 17, 20, 21 अशुभ तारीखें हैं सितंबर की 4, 3, 4, 5, 6, 14, 14, 15, 22, 23, 24। अक्टूबर की शुभ तारीखें हैं 9, 10, 14, 15, 17, 18। अक्टूबर की अशुभ तारीखें हैं 1, 2, 3, 12, 30, 21, 29, 30 अक्टूबर। तो ये आपकी अशुभ थी। अब शुभ बात करते हैं नवंबर की। नवंबर की शुभ है 5, 6, 10, 11, 14, 15 और अशुभ तारीखें हैं 8, 9, 16, 17, 25, 26, 27। शुभ तारीखें हैं दिसंबर की 2, 3, 4, 7, 8, 9, 11, 12, 30 और 31 तारीख है शुभ है दिसंबर की। 5, 6, 14, 15, 22, 23, 24 अशुभ है। तो ये आप जान के जनवरी से लेकर फरवरी तक कौन सा महीना कितना शुभ रहेगा, कौन सी तारीख शुभ है, कौन सी अशुभ है, इस हिसाब से आप अपने रोजमर्रा के कामों को डिसाइड करिए। शुभ समय में करिए शुभ काम, अशुभ समय में करिए जो काम आपको निपटाने हो, उन कामों को निपटाइए, लेकिन ज़रूरी महत्वपूर्ण काम अशुभ समय में मत करिए। अशुभ समय में आप उन कामों को करिए जो बहुत दिनों से फंसे हैं, तो उनको निपटा कर साइड करिए। शुभ समय का इंतजार करिए, शुभ तारीखों का इंतजार करिए, ताकि आप जिस भी काम में हाथ डालें आपको सफलता मिल जाए। अशुभ ग्रह जो हैं वो भी शांत रहेंगे अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत हैं तो। तो अपनी जन्म कुंडली को दिखाइए, अपने सितारों को मजबूत कराइए और तभी आपको पूर्ण रूप से सफलता मिल जाएगी। खुश रहिए, प्रसन्न से रहिए, मुस्कुराते रहिए। हरिओम, नमस्कार। पैसा किसको चाहिए? जिसको पैसा चाहिए, जिसको धन दौलत चाहिए, वो इस वीडियो को देखे, और जिसको नहीं चाहिए वो यहीं से वीडियो को देखना बंद कर दे। पैसे के आने को सौ गुना तेज कर देगा ये अनमोल रत्न पाइराइट। ये पत्थर की लॉकेट या अंगूठी पहनने से हंड्रेड की स्पीड से पैसा आपके पास आएगा, सफलता आपके पास आएगी। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने भी पहना हुआ है गले में, ये देखिए चेन में पहना हुआ है। ये पत्थर आप धारण करेंगे या इस पत्थर का एक छोटा सा हिस्सा आप उस जगह पे रखें जहां पर आपकी तिजोरी है, जहां पे आप पैसा रखते हैं, जहां पे आपका लॉकर है, तो पैसा खिंचा चला आएगा आपकी तिजोरी में, पैसा खिंचा चला आएगा आपकी जेब में। इसके पहनते ही आपको मिलने लगती है सफलता। व्यापार में अगर हानि हो रही है तो इसको पहनने के बाद आपके व्यापार में सौ गुना तेजी से वृद्धि होती है। आप इसको पहन भी सकते हैं और अपनी दुकान या व्यवसाय पर में अपने गले में जहां पैसा रखते हैं वहां रख भी सकते हैं। आप नौकरी करते हैं, नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल रहा, तकलीफें चल रही हैं, सैलरी नहीं बढ़ रही है, तो पहनिए भी और एक पत्थर अपने ऑफिस में रख दीजिए, जो भी आपकी डेस्क वगैरह होती है। जो भी लोग सही फैसले नहीं ले पाते हैं, जो भी लोग जीवन में प्यार में धोखा खा रहे हैं, जो भी लोग पढ़ाई में कमजोर हैं, जो भी लोग कर्जों से लदे हुए हैं, वो ये रत्न पहने भी और एक रत्न अपने घर पर या अपने ऑफिस में भी रखें। इसे गले में धारण करें, अपने ऑफिस या दुकान में रखें, बच्चे अपनी स्टडी टेबल में रखें और आप देखिए सौ गुना तेजी से आपके पास धन आएगा, बच्चों के पास विद्या आएगी और कम दिमाग वालों के पास दिमाग आएगा और वो फिर पैसा कमाएंगे। ये पहनते ही आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा और इसे सभी राशि या लग्न के महिला, पुरुष या बच्चे पहन सकते हैं। इसको प्राप्त करने के लिए एल सिक्स इसका कोड है। एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसकी कीमत है और ये चांदी में मढ़ा हुआ आपको मिलेगा। टैक्स एक्स्ट्रा है। टोटल इसकी जो कॉस्ट पड़ेगी दो हजार एक सौ रुपये।
सब कुछ जोड़ जाड़ के। वजन होगा लगभग 9 से 10 कैरेट प्रत्येक पत्थर का, विद चांदी में मढ़ा हुआ, प्राण प्रतिष्ठित। और सर्टिफिकेट चाहिए तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा मूल्य 300 देना होगा। तो ये पत्थर आपको चौबीस सौ रुपए का पड़ेगा विद सर्टिफिकेट। अगर आप हम पर यकीन करते हैं तो आप इक्कीस सौ रुपए में इस चमत्कारी रत्न को पहनकर इसी दीपावली में धन को सौ गुना तेजी से बढ़ा सकते हैं। अभी ऑर्डर करें एल सिक्स लिखकर। धन्यवाद।